सशे कपूर के फिल्मी करियर में सत्यम शिवम सुंदरम की खास जगे है इस फिल्म में उन्होंने एहम किरदार निभाया था राज कपूर ने इस फिल्म का निर्मान और निर्देशन किया था सशे कपूर सत्तर और असी के दशक में एक बड़े अभिनेता बन कर उबहे थे इस दौरान वे एक दिन में चार से पाच शिफ्ट करते थे एक दिर में वे तीन चार मुवी के लिए काम कर रहे होते थे इसके लिए वे अलग-अलग मुवी के शूटिंग लोकेशन पर जाते थे ऐसे में उनसे मिलना मुश्किल था बताया जाता है कि उनके बड़े भाई राज कपूर ने उन्हें टैक्सी कहना शुरू कर दिया था ये उस दौर की बाद है जब सशी कपूर सत्यम शिवम सुंदरम की शूटिंग कर रहे थे राज कपूर का कहरा था कि वह एक टैक्सी की तरह है उन्हें कोई भी किराये पर हायर कर सकता है कर दो कि बाद है